नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भारत के अंदर दो प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है, एयरटेल और रिलायंस jio। एयरटेल भारत के टोटल 9 शहर के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च किया, जहां पर रिसेंटली जो पानीपत शहर है उसे इंक्लूड किया गया है। इससे पहले टोटल 8 शहर के अंदर लॉन्च किया गया था फर्स्ट अक्टूबर को, उसके बाद पानीपत को ऐड कर दिया गया है। रिलायंस jio की तरफ से दशहरा के दिन से टोटल 4 सिटी के अंदर फर्स्ट टाइम के लिए अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च किया था, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और वाराणसी। उसके बाद रिलायंस jio और 3 जगह के अंदर अपने 5G का जो अवेलेबिलिटी है वो यहाँ पर दे दिया है, हैदराबाद, बेंगलुरु और चेन्नई। उसी के साथ साथ मेनली राजस्थान के एक जगह के अंदर 5G बेस्ड वाईफाई सर्विस को यहाँ पर लॉन्च कर दिया है रिलायंस jio की तरफ से। दोस्तों, दोनों कंपनी की तरफ से ये कॉन्फर्म किया गया है कि 2023 के एंड तक हमें पूरे भारत जो है वो 5G से कवर होते नजर आएंगे, लेकिन हर एक लोग ये चाहते हैं कि उनके एरिया के अंदर 5G सर्विस कब आएंगे। तो फाइनली रिलायंस jio की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पर कर दिया गया है अपने 5G लॉन्च से रिलेटेड, जिसके बारे में इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर मैं रिलायंस jio कंपनी की बात करता हूँ तो jio का एक स्ट्रॉन्ग जोन में बता सकता हूँ, वो है कोलकाता सर्कल। कोलकाता के अंदर रिलायंस jio फर्स्ट टाइम अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च किया है। एयरटेल भी कोलकाता के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च नहीं किया, लेकिन रिलायंस jio ने कर दिया। अभी अगर मैं पूरे वेस्ट बंगाल की बात करता हूँ, क्योंकि मैं खुद वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर रहता हूँ, तो वेस्ट बंगाल के अंदर टोटल 2 सर्कल, एक है रेस्ट ऑफ वेस्ट बंगाल और एक है कोलकाता सर्कल। अभी कोलकाता सर्कल के अंदर टोटल जो 5G सर्विस है उसका कवर हो चुका है। मैक्सिमम जगह के अंदर आपको jio 5G का सर्विस देखने के लिए मिल जाएंगे, कुछ थोड़े बहुत जगह बाकी है। लेकिन अगर मैं रेस्ट ऑफ बंगाल सर्कल की बात करता हूँ तो jio की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया है कि 2022 खत्म होने से पहले ही पूरे वेस्ट बंगाल के अंदर हमें मेनली 5G सर्विस देखने के लिए मिल जाएंगे, jio 5G सर्विस देखने के लिए मिल जाएंगे। अभी मैं खुद वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर रहता हूँ और मैं जब स्पीड टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ कि रिलायंस jio के अंदर कितना स्पीड आते हैं, आप देखकर खुद ये चौंक जाते हैं कि भाई 100 एमबीपीएस से ऊपर jio का स्पीड किस तरीके से आ सकते हैं। लेकिन वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर कुछ इसी तरीके का सिनेरियो है रिलायंस jio का, काफ़ी ज़बरदस्त स्पीड यहाँ पर jio की तरफ से हमें देखने के लिए मिलते हैं। और अगर मैं 5G की बात करता हूँ तो रिलायंस jio वेस्ट बंगाल के अंदर सबसे पहले 5G सर्विस लेकर आएंगे, ऐसा अनाउंसमेंट मेनली कर दिया गया है। दोस्तों, मेनली कोलकाता के ऊपर एक इवेंट jio की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था, जो mainly IT department of Kolkata और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा मिलकर ये प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया गया था, जहां पर 5G का जो यूज केसेस है उसका डेमोन्स्ट्रेट यहाँ पर किया जा रहा था, जैसे एग्रीकल्चर सेगमेंट के अंदर, हेल्थ केयर के अंदर, और जो प्रैक्टिकल यूजेस है उसका डेमोन्स्ट्रेट मेनली रिलायंस jio की तरफ से किया गया कि प्रैक्टिकली हम किस तरीके से 5G सर्विसेज को यूज़ कर सकते हैं। तो फाइनली कोलकाता सर्कल की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर 5G तो ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन rest of West Bengal circle के अंदर भी हमें दिसंबर से पहले 5G सर्विस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो हमारे एरिया में रेस्ट ऑफ वेस्ट बंगाल के अंदर रहता हूँ, तो इस एरिया के अंदर जब भी 5G सर्विस आएंगे मैं आपको एक्सपीरियंस करके दिखाऊंगा। मेरा कुछ लिमिटेशन है क्योंकि मैं एकदम गाँव के अंदर रहता हूँ, यहाँ पर आपको लाइव स्पीड टेस्ट करके नहीं दिखा पा रहा हूँ अभी के टाइम के अंदर jio 5G के अंदर कि कितना स्पीड आ रहा है, लेकिन जब भी अवेलेबल हो जाएंगे मैं डेफिनेटली एक वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा कि लाइव कितना स्पीड यहाँ पर रिलायंस jio के अंदर आ रहा है। उसी के साथ साथ अगर आप रिलायंस jio के 5G सर्विस को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आपके एरिया के अंदर ऑलरेडी jio 5G आ चुका है और आप एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो सिंपली दो क्राइटेरिया है आपके पास। नंबर वन, आपके पास एक 5G हैंडसेट होना चाहिए। आपका जो हैंडसेट है वो jio 5G को सपोर्ट करना चाहिए। किस तरीके से आप चेक करेंगे, सिंपली आपके हैंडसेट के ऊपर माई jio एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लो और वहाँ पर से जाकर डिवाइस चेकिंग का एक ऑप्शन आएंगे, तो वहाँ पर टैप करने के साथ साथ jio की तरफ से चेक करके आपको बता दिया जाएगा कि जो 5G सर्विस है वो आपके डिवाइस के लिए अवेलेबल है या नहीं है। अगर आप एक 5G डिवाइस यूज़ करें तो 5G सर्विस आपके डिवाइस के लिए अवेलेबल हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद अगर मैं सेकंड क्राइटेरिया की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपके जो 4G सिम कार्ड है उसके ऊपर मिनिमम 239 या उससे ऊपर वाला प्लान को रिचार्ज होना चाहिए। अगर ये सेकंड क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाते हैं तो jio की तरफ से आपको इन्विटेशन मिल जाएंगे, या अगर नहीं भी मिलते हैं तो माई jio एप्लीकेशन के अंदर जाकर या jio डॉट कॉम पर जाकर आप मेरे लिए एक रिक्वेस्ट रेज कर सकते हैं, तो कुछ ही दिन के अंदर आपके पास इन्विटेशन आ जाएंगे और इन्विटेशन मिलने के साथ साथ आप ट्रूली 5G इंटरनेट का एक्सेस यहाँ पर पाएंगे। आप जो 4G प्लान यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर कितना भी डेटा आपको मिले, एक जी बी, डेढ़ जी बी, दो जी बी, कितना भी डेटा मिले कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो 5G सर्विस आप यहाँ पर यूज़ करेंगे वो ट्रूली अनलिमिटेड 5G यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि jio 5G welcome offer के तहत कुछ इसी तरीके का ऑफर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर आपके एरिया के अंदर jio 5G का सर्विस यहाँ पर आ चुका है तो आप मुझे ये बताओ कि jio 5G का स्पीड आपके एरिया के अंदर कितना आ रहा है। लेकिन जो लोग कोलकाता और वेस्ट बंगाल के अंदर रहते हैं वो सारे लोगों के लिए काफ़ी ज़बरदस्त अपडेट जो है वो हमारे पास निकल के आ चुका है। एक छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे उठ समय लगा तो ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।